अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे PSY512 के लेसन नंबर 35 को। इससे पहले लेसन स्टार्ट करें, आप लोगों से रिक्वेस्ट है चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें। अपना लेसन स्टार्ट करते हैं, gender and health promoting behaviour, the health effects of exercise. Exercise की वजह से कह रहा है कि कौन कौन से असरात होते हैं हेल्थ पर। फिटनेस बंदा हासिल करता है, उसके अलावा बंदा रेगुलर एक्सरसाइज करता है तो वेल बीइंग की होती है, उसको फीलिंग आती है, उसके अंदर इंजॉय करता है अपनी लाइफ को वो बंदा। उसके अलावा वेट रिडक्शन होती है, वज़न में कमी आती है, मोटापा कम होता है, इस वजह से वो दिल की बीमारियों से भी दूर रहता है। और उसके अलावा कह रहा है कोलेस्ट्रॉल लेवल भी बंदे का कंट्रोल रहता है, नहीं नॉर्मल रहता है, उसकी मिकदार बढ़ती नहीं है। रेगुलर एक्सरसाइज अगर एक दिन में तीन दफ़ा करें तो कार्डियो रेस्पिरेटरी फंक्शनिंग में इजाफ़ा होता है, उसमें तक़वियत मिलती है, स्ट्रेंथन होती है वो। उसके अलावा फिज़िकल अपीयरेंस भी बंदे की अच्छी होती है। उसके अलावा कह रहा है कि रिप्रोडक्टिव हेल्थ जो फीमेल्स की वो है वो भी इफ़ेक्ट होती है, बेहतर होती है। एरोबिक एक्सरसाइजेज़ की मदद से बंदे की डिप्रेशन और स्लीप डिसऑर्डर्स जो हैं वो भी ख़त्म हो जाती हैं। और यहाँ पे आगे है exercise classical Alameda County study. Classical Alameda County study क्या चीज़ है, इसके अंदर कुछ पॉइंट दिए गए हैं, उनको इंपॉर्टेंट है। A set of health related behaviours और habits that could have a relationship with health. Sufficient sleep हो गई, अपनी नींद पूरी करना, पानी मुनासिब पानी पीना, स्मोकिंग ना करना, रेगुलर एक्सरसाइज करना और वेट को कंट्रोल रखना। Remember exercise relaxes and does not tire. Exercise जो है थकाती नहीं बंदे को, ये बंदे को रिलैक्स करती है। Gender differences in exercise and healthy habits. आमतौर पर मर्दों में एक्सरसाइज करने की आदत औरतों की निस्बत ज़्यादा होती है। एक कह रहा है कि अमेरिकन स्टडी के मुताबिक जब बच्चों से पूछा गया कि वो कौन कौन इस एक्सरसाइज में इन्वॉल्व हैं जिनकी वजह से इन्हें बहुत ज़्यादा पसीना आता है, तो 26 फीमेल्स चिल्ड्रन और 15 मेल चिल्ड्रन ने कहा कि वो ऐसा नहीं करते। अगरचे औरतें अपने वज़न और सेहत के मुकाबले में ज़्यादा कॉन्शियस होती हैं, लेकिन एक्सरसाइज मर्द इनसे ज़्यादा बेहतर करते हैं। Factors affecting women's fitness activity and exercise. कौन से असरात हैं, कौन से अवामिल हैं जो कि औरतों को एक्सरसाइज करने से मना करते हैं, रोकते हैं या इन पर असरअंदाज होते हैं। नंबर वन है फटीग एंड ओवरवर्क।
क्योंकि औरतों को आम तौर पर घरों में ज़्यादा काम करना पड़ता है, पूरे घर के बच्चों की देखभाल, घर की बच्चों की देखभाल करनी पड़ती है, इसलिए वो एक्सरसाइज के लिए अपना टाइम नहीं निकाल सकती या इसके लिए अपना शेड्यूल सेट नहीं कर पाती। वो काम की वजह से बहुत ज़्यादा थक जाती हैं, जिसकी वजह से वो एक्सरसाइज नहीं कर पाती। Number two, social attitudes and stereotypes. ये समझा जाता है कि एक्सरसाइज करना मर्द का ही काम है, औरतों को ये काम करते हुए अच्छा नहीं समझा जाता। आमतौर पर औरतें भी ये समझती हैं कि घर का काम करना ही इनके लिए काफ़ी है, इनकी एक्सरसाइज इसी में हो जाती है। लैक ऑफ एक्सरसाइजिंग फैसिलिटीज़, ऐसी फैसिलिटीज़ जिम वगैरह, प्ले ग्राउंड्स वगैरह, पार्क्स वगैरह मौजूद नहीं होते जहाँ पर जाकर औरतें जो हैं एक्सरसाइज करें। यहाँ से हम आगे पढ़ेंगे, अपना टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Behaviours linked with diagnosis of cancer. Some cancers, कुछ कैंसर जिनके कुछ ऐसे बिहेवियर जिनकी वजह से बंदे को कैंसर के अमराज में बंदा मुब्तला हो सकता है। कह रहा है कि some cancer diagnosed at early stage can be treated with the prognosis up to 99%। Breast cancer is इस तरह का एक तरह का कैंसर है जो कि औरतों में पाया जाता है। अगर इसको अर्ली स्टेज के अंदर डिस्कवर कर लिया जाए, पता चल जाए इसका, तो इसका इलाज मुकम्मल तौर पर हो सकता है। दो तरह के यहाँ पे बिहेवियर्स हैं जिनके ज़रिए हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं अपने बीमारियों को। ब्रेस्ट सेल्फ एग्जामिनेशन है, बीएससी, इसके अंदर ख़ुद से एक महीने के अंदर एटलीस्ट एक दफ़ा औरतें अपने ब्रेस्ट की इंस्पेक्शन करेंगी, जिससे पता चलता रहेगा उनके अंदर किसी किस्म की चेंजेस चेंजेस आती है, फिजिकली चेंजेस आती है, तो उससे आइडिया हो सकता है बीमारी का। दूसरी है मैमोग्राफी। मैमोग्राफी क्या है कि बहुत सी औरतें बहुत सी वजूहात की बिना पर मैमोग्राफी के लिए नहीं जाती। मैमोग्राफी की पहले मैं बता दूं कि है क्या चीज़। पचास या पचास साल से या चालीस साल, पचास के दरमियान, मतलब चालीस से आप लगा लें, चालीस या पचास साल से ऊपर की औरतें जो होती हैं, मैमोग्राफी उनके लिए रिकमेंड की जाती है। ये ब्रेस्ट कैंसर को डायग्नोज करने का एक तरीका है जिसके अंदर एक्सरेज की मदद से उनको डायग्नोज किया जाता है। Only 38% of women of 50 and 50 plus ever had a mammogram. और क्यों वो नहीं जाती मैमोग्राफी के लिए? क्योंकि उन्हें रेडिएशन, जो एक्सरेज से रेडिएशन निकलती हैं, या तो वो उससे डरती हैं, प्रोसीजर से एम्बेरसमेंट होती है, उन्हें शेम फील करती हैं, एंटीसिपेटेड पेन होती है। एंटीसिपेटेड कहते हैं कि पहले से ही डरना कि मुझे दर्द होगी, पेन होगा। एनजाइटी होती है उनके दरमियान उनको इस वजह से। और उसके अलावा कंसर्न ओवर कॉस्ट, पैसों की वजह से ख़तरा उन्हें होता है, डर लगता है कि पैसे ज़्यादा खर्च हो जाएंगे।
यहाँ कह रहा है around ten percent of Asian women eligible for this screening utilize in the Britain. यानी क्या है कि बरतानिया के अंदर भी जो पाकिस्तानी एशियन वुमेन्स जो रहती हैं उनमें से भी टेन परसेंट जो हैं वो मेमोग्राफी करवाती हैं, बाकी नहीं करवाती। व्यूअर ये था आपका लेसन PSY512 का lesson 35। I hope I made it clear. मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट लेसन के साथ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।